Morning students, I am your English teacher Sarita Chauhan. मैं आपको पढ़ा रही हूँ English grammar. So please let's open your books. Students, अभी हमारा चैप्टर सेकंड चल रहा है, नाउन्स। ओके, मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि प्रॉपर नाउन क्या होता है। प्रॉपर नाउन किसी भी स्पेसिफिक नेम, एक पर्टिकुलर पर्सन का specific name, particular an animal, place, thing का एक पर्टिकुलर नेम दिया जाता है, स्पेशल नेम दिया जाता है, उसको हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। आज उसकी हम एक्सरसाइज करेंगे। ये हमारा लेक्चर फोर है। Colour the boxes with common nouns yellow and proper noun in red. Okay, मैं आपको ये समझा दूंगी कि इसमें प्रॉपर क्या है और कॉमन नाउन क्या है, और फिर कलर आप इसे करिएगा। बैंक, बैंक बेटा बहुत सारे बैंक्स होते हैं, यहाँ पे सिर्फ बैंक दिया है, इसका नेम नहीं दिया, तो ये हो गया आपका कॉमन नाउन। अब दिया यूनाइटेड बैंक, बैंक का यहाँ नेम दे दिया है, बैंक है पर कौन सी है, यूनाइटेड बैंक है, तो ये आपका प्रॉपर नाउन हो गया। जनवरी, जनवरी क्या है, एक मंथ का नेम है। अगर यहाँ पे सिर्फ मंथ देते तो वो कॉमन हो जाता, लेकिन यहाँ नेम दे रहे हैं जनवरी, तो ये प्रॉपर नाउन हो गया। लेडी, यहाँ बताया एक लेडी है, ठीक है, लेडीज़ तो बहुत होती हैं, लेकिन यहाँ पे वो सिर्फ एक लेडी का है, तो ये कॉमन पर्सन हो गया। मुंबई एक प्लेस का नाम है, तो यहाँ प्लेस को नेम से आइडेंटिफाई कर रहे हैं, तो ये आपका प्रॉपर नाउन है। राइटर, राइटर मीन्स जो लिखता है, लिखने वाला होता है, उसे हम राइटर कहते हैं। राइटर तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ राइटर दिया तो हमें ये कॉमन नाउन है। Garden common noun. Life line hospital, hospital बहुत होते हैं, लेकिन यहाँ हॉस्पिटल का नेम दिया, उसको नेम से आइडेंटिफाई किया गया है, तो ये हमारा proper noun. Doctor Robin, doctor को एक नेम से बताया जा रहा है कि ये जो डॉक्टर हैं इनका नाम रॉबिन है, तो ये मैं हमारी प्रॉपर नाउन। हिल, आपने देखा हिल तो बहुत सारी होती हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ उसको बताया गया है कि एक पहाड़ी है, एक हिल है, तो ये हमारी कॉमन नाउन। डेविड, एक बॉय है जिसका नाम डेविड है, तो इसे नेम से आइडेंटिफाई किया है, तो ये प्रॉपर नाउन। सिटी, सिटी बताया कि सिर्फ एक सिटी है, तो कॉमन नाउन। रामायण, रामायण आप जानते हैं एक बुक है, ओके, तो इसको हम रामायण बता रहे हैं, तो ये एक स्पेसिफिक नेम है, तो proper noun. Giraffe, giraffe animal है, प्रॉपर नाउन। कार, कार भी बहुत सारी होती है, सिर्फ कहा है कि कार है, तो कॉमन नाउन। टॉम, एक बॉय का नाम है टॉम, तो प्रॉपर नाउन। कीज, कीज चाबी है, ये नहीं बताया किसकी चाबी है, कार्स की है, लॉक्स की है, क्या है ये नहीं पता, सिर्फ कीज है तो ये कॉमन नाउन। ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर बहुत सारा, अगर ये किसी के नेम के साथ जुड़ा होता कि टॉम्स ग्रैंडफादर, डेविड्स ग्रैंडफादर, तो ये प्रॉपर नाउन होता, लेकिन ये कॉमन नाउन है। बुक, सिर्फ बुक दिया है, कोई बुक का नेम नहीं दिया, तो कॉमन नाउन। होटल वुड्स, यहाँ पे एक होटल है पर होटल का नाम बता रहे हैं कि इस होटल का नाम वुड्स है, तो ये हमारा प्रॉपर नाउन हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, underline the common noun and the circle the proper nouns in the following sentences. ये कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं, यहाँ पे आपको कॉमन नाउन को सर्कल करना है और प्रॉपर नाउन को अंडरलाइन करना है। तो Meera is a teacher, Meera एक टीचर है। टीचर बहुत सारी होती हैं, पर यहाँ पे उस टीचर का नेम दिया हुआ मीरा, तो ये हमारा प्रॉपर नाउन, प्रॉपर नाउन हो जाएगा, तो इसे हम सर्कल करेंगे और टीचर को अंडरलाइन करेंगे। रवि लिव्स इन दिल्ली, बता रहे हैं कि रवि एक बॉय का नाम है, उसका नाम है रवि, और वो कहाँ रहता है, दिल्ली में रहता है। एक ये दिल्ली एक सिटी है, लेकिन दोनों को नाम से बताया जा रहा है, तो दोनों हमारे प्रॉपर नाउन है, तो दोनों को हम सर्कल करेंगे। नेक्स्ट दिया है Suman loves to eat oranges. यहाँ पे एक गर्ल है, गर्ल का नाम दिया है सुमन, तो इसको नाम से आइडेंटिफाई किया है, तो ये हमारा प्रॉपर नाउन है। और ईट ऑरेंजेस, ऑरेंजेस तो बहुत सारे होते हैं, तो ये हमारा कॉमन नाउन, इसे हम अंडरलाइन कर लेंगे। Berlin is a beautiful city, यहाँ पे सिटी है, एक सिटी का नाम बत, एक सिटी के बारे में बताया था, पर उसका नाम है बर्लिन, तो उसको हम नाम से आइडेंटिफाई कर रहे हैं, तो बर्लिन हमारा प्रॉपर नाउन और सिटी हमारा common noun. Miss Madhu is my class teacher. Class teacher, अब ऐसे तो बहुत सारी क्लासेस होती हैं, तो सब में अपने अपने क्लास टीचर्स होते हैं, लेकिन यहाँ बताया जा रहा है कि मेरी क्लास टीचर का नाम मिस मधु है, तो मिस मधु एक स्पेसिफिक नेम हो गया, तो वो हमारा common noun, sorry proper noun, और क्लास टीचर हमारा कॉमन नाउन। ओके, नेक्स्ट देखिए, write a proper noun for the following common nouns, one has been done for you for an example. इधर साइड में बच्चों आप ये देखिए, ये आपके कॉमन नाउन दिए हुए हैं ये, ओके, और इनके आपको प्रॉपर नाउन लिखने हैं। सिटी एक आपके लिए करके बताया गया, जैसे दिखा है सिटी, सिटी तो बहुत सारी होती हैं, सिटी तो बहुत सारी, लेकिन यहाँ पे सिटी को नेम से बताया गया कि सिटी है पर क्या है, चेन्नई। इस तरह से बाकी के आपको करना है। जैसे बुक, बुक हमारी कॉमन है, लेकिन हमें बुक का एक स्पेसिफिक नेम लिखना है, तो हम लिखना, हमने लिखा है यहाँ पे रामायण। ओके, बर्ड, बर्ड बहुत सारी होती हैं, लेकिन हमने यहाँ लिखा है पिजन, ये एक कबूतर है। फेस्टिवल, फेस्टिवल तो बहुत सारे होते हैं, होली, दिवाली, रक्षाबंधन और भी होते हैं, हमने यहाँ लिखा है Diwali. Month January, river Nile, आप इसकी जगह यमुना भी लिख सकते हो, गंगा भी लिख सकते हो। ओके, तो स्टूडेंट्स ये है आपकी एक्सरसाइज प्रॉपर नाउन की और कॉमन नाउन की। I hope आपको ये समझ में आया होगा। Have a nice day.